टीवी के हैंसम हंक शोयब इबराहिम फामिली संग रमजान मना रहे हैं शोयब अपनी पत्मी और बेटे के साथ एक हैपी लाइफ जी रहे हैं बीते दिन जलक दिखलाजा में उन्होंने अपने डांस से सब का दिल भी जीता जिसके बार वो दुबाई घूमने निकले शोयब अकसर पुरसत मिलने पर फांस से बाते करते हैं बीते दिन भी शोयब ने कुछ ऐसा ही किया आक्टर ने की अपने फांस से स्पेशल बात चीत बता दें कि बेटे और करियर से जुड़े सवालों का जवाब देते हुए शोयब ने कुछ ऐसी ऐसी चीजें कही कि हर कोई आक्टर की तारीफें करने लगा शोयब और उनका परिवार जहां रमदान में रोजे रख रहा है तो वहीं इसी बीच एक यूजर ने शोयब से ये पूछ लिया कि बहतर मुस्लिम कैसे बने इसका शांदार जवाब देते हुए शोयब ने कहा मुझे लगता है कि मैं इसके लायक नहीं हूँ कि किसी को मुस्लिम होना बता या सिखा सकूँ गुनाह सब से होते हैं और इन सब में मैं भी शामिल हूँ मुझ से भी गुनाह होता है Хालाकि मैं हमेशा कोशिक करता हूँ कि किसी का दिल ना दुखाओं किसी की पीट के पीछे उसकी बुराई न करूँ किसी को जज ना करूँ अपने अखलाक अच्छे रखूँ क्योंकि इसलाम आपको यही सिखाता है अक्टर के इस जवाब की तारीफें करते हुए हर कोई उन्हें नेक इनसान बता रहा है शोईब को perfect family man, perfect human being कहा जा रहा है वेल शोईब इबराहिम, अपनी अच्छाई अपनी सादगी से अब फैन्स को मार ही डालोगे क्या पाइनल काट, निउस्टेस